हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज सुबह की तेरह बड़ी खबरें, तेरह बड़ी अपडेट जो है आप सभी के लिए लेकर मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। दोस्तों आज है 22 नवंबर, तो 22 नवंबर 2020 की ये बड़ी अपडेट यहाँ पर रहने वाली हैं। तो फर्स्ट सेकंड ईयर पर आया बड़ा फैसला, जानिए डिटेल में। तो कल मैंने एक वीडियो दोस्तों डाली थी रात को, शाम को, तो उसमें बहुत सारा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो रहा है बहुत सारे स्टूडेंट्स के बीच में, तो उसी के ऊपर यहाँ पे जो है आज भी आया हुआ है, तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। उसके अलावा C U H P, Himachal Pradesh board of school education, H P U, H P T U की अपडेट्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। इसके अलावा खाली सीटों को भरने के लिए स्पोर्ट काउंसलिंग अब जो है ये विश्वविद्यालय करवाएगा और इस विभाग में दोस्तों निकली हैं वैकेंसीज, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। पूरी डिटेल में आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं पहली अपडेट से। दोस्तों रिकॉर्ड 21 मौतें, लोक सेवा आयोग के सचिव समेत 745 संक्रमित। तो ये दोस्तों कोरोना की लेटेस्ट अपडेट है। और प्रदेश में शनिवार को कोरोना से रिकॉर्ड 21 लोगों की मौत हो गई। लोक प्रदेश लोक सेवा आयोग के सचिव आशुतोष गर्ग समेत 745 नए पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। और अब क्या है कि ऊना में बिना मास्क घूमने वालों से रविवार से एक हज़ार रुपये जुर्माना वसूला जाएगा। और बाकी हम यहाँ पे देखते हैं कहाँ पे कितने केसेस आए हुए हैं। तो शनिवार को मंडी में 144, शिमला में 133, बिलासपुर में 22, कांगड़ा में चौरासी, कुल्लू में 104, लाहौल स्पीति में 11, चंबा में बावन, सिरमौर में 20, सोलन में तिरसठ, हमीरपुर में 66 यानी कि छियासठ, किन्नौर में 4, ऊना जिले में 42 पॉजिटिव मामले दोस्तों सामने आए हैं। तो ये दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है। और शिमला के बाज़ार हर रविवार को बंद रखने का फैसला, ऊना में बिना मास्क एक हज़ार रुपये का चालान। तो ये कोरोना की अपडेट है दोस्तों। चलिए अभी नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। यहाँ पे 745 दिए गए हैं, बट ये है दोस्तों असली अपडेट और ऑफिशियल, ठीक है। तो हिमाचल में कोरोना के नए मामलों में सभी रिकॉर्ड तोड़े, मतलब जितने भी पीछे वाले रिकॉर्ड थे आज तो वो सभी रिकॉर्ड कोरोना ने तोड़ दिए हैं, कोरोना के केसेस ने तोड़ दिए हैं। क्योंकि आज दोस्तों यानी कि पिछले कल की बात यहाँ पे हो रही है, 915 कोरोना केस हिमाचल में आए हैं। शिमला में सबसे अधिक 290, मंडी में एक सौ इकसठ, कांगड़ा में चौरासी, हमीरपुर में बहत्तर, सोलन कुल्लू में पैंसठ पैंसठ और ऊना में छप्पन केस, अठारह की गई जान। मृतकों की संख्या हुई 509, कुल संक्रमितों का आंकड़ा तैंतीस हज़ार सात सौ और एक्टिव केसेस जो हैं, सक्रिय केसेस जो हैं वो हैं सात हज़ार सत्तर और छब्बीस हज़ार नवानवे हो चुके हैं, ठीक।
तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे ऑफिशियल अपडेट है। आज तो बिल्कुल हद ही होगी, 915 कोरोना के केसेस आए हैं हमारे हिमाचल में। तो ये ऑफिशियल अपडेट है। और उसके अलावा आप Telegram चैनल के ऊपर भी अपडेट्स देख पाओगे। Telegram चैनल का नाम है Bharat updates. इसके अलावा ट्विटर के ऊपर फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर भी फॉलो आप कर सकते हो। और दूसरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मिस्टर साहिल वाला ब्लॉग वाला चैनल है, तो उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। ऊपर I card में आपको लिंक दे दूँगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं अभी। तो रोहतांग में बर्फबारी, सूबे में आज से चार दिन खराब रहेगा मौसम। 22 से 25 नवंबर तक मध्य और उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में बारिश बर्फबारी के आसार, मैदानी क्षेत्रों में आज मौसम साफ। तो रोहतांग दर्रा के साथ कुल्लू व लाहौल स्पीति की ऊंची चोटियों पर शनिवार को ताज़ा बर्फबारी हुई। रोहतांग के साथ बारालाचा तथा कुंजुम दर्रा में भी बर्फ के फाहे गिरे। उधर हिमाचल में रविवार से मौसम बदलेगा। प्रदेश में चार दिन तक बारिश और बर्फबारी होने के आसार हैं। तो ये दोस्तों एक इम्पोर्टेंट अपडेट है। और शिशु के पास नर्सरी से आगे नहीं भेजे पर्यटकों के वाहन। तो लाहौल स्पीति जिला प्रशासन ने लगाई है सैलानियों की एंट्री पर रोक। ये भी एक इम्पोर्टेंट अपडेट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट अभी देख लेते हैं। ये तो हो गया कुछ मौसम का हाल। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। हिमाचल प्रदेश न्यायिक सेवा की मुख्य लिखित परीक्षा टली। राज्य लोक सेवा आयोग में सात कर्मचारियों के पॉजिटिव आने पर लिया फैसला और आज पूर्व निर्धारित शेड्यूल पर होगा सेट। तो आयोग के सचिव आशुतोष गर्ग ने बताया कि 25 से 28 नवंबर तक न्यायिक सेवा की मुख्य लिखित परीक्षा राज्य लोक सेवा आयोग के मुख्य कार्यालय शिमला में ली जानी थी। जिन अधिकारियों और कर्मचारियों की ये परीक्षाएं लेने की ड्यूटी लगाई गई थी उनमें से सात पॉजिटिव पाए गए हैं। ऐसे में परीक्षा आगामी आदेशों तक टाल दी गई है। इनके संपर्क में आए कई कर्मचारी होम आइसोलेट हैं, इस कारण परीक्षा स्थगित की गई है। उन्होंने बताया कि स्कूल प्रवक्ताओं की नियुक्ति से पहले मूल्यांकन प्रक्रिया तेईस से छब्बीस नवंबर तक प्रस्तावित थी, इसे भी आगामी आदेशों तक टालने का फैसला लिया गया है। आने वाले दिनों में स्थिति का जायजा लेने के लिए परीक्षाओं को और मूल्यांकन की नई तारीख तय की जाएगी और अट्ठाईस नवंबर के बाद परीक्षाओं को लेकर भी दो तीन दिन में फैसला लिया जाएगा। और पच्चीस हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों ने परीक्षा के लिए आवेदन किया है। तो सेट का ये जो है एग्ज़ाम होगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख, देख लेते हैं। तो ये रही दोस्तों, ये है सेंट्रल यूनिवर्सिटी तरफ से एम ए इंग्लिश के लिए, ठीक है। एम ए इंग्लिश की ये मेरिट लिस्ट यहाँ पे जारी की है, फोर्थ मेरिट सिलेक्शन लिस्ट। और ये जो है आपको फ़ीस पे कर देनी है आज तक, ठीक है। कल और आज के बीच में आपको फ़ीस पे करनी है, यानी कि आज आप फ़ीस पे कर सकते हो। तो ये यहाँ पे कुछ सिलेक्शन लिस्ट है, ठीक है। पाँच हज़ार रुपये इसकी फ़ीस होगी। बाकी नोटिफिकेशन आपको Telegram चैनल के ऊपर मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। ओके, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही दोस्तों। अगर आप अप्लाई करना चाहते हो, कहीं पे जॉब करना चाहते हो, तो ये बहुत अच्छी यहाँ पे जॉब है। स्नातक उम्मीदवार यानी कि ग्रेजुएशन उम्मीदवार समय से करें आवेदन। ये कहाँ पे निकली हैं? ये निकली हैं दोस्तों भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली।
पोस्ट नेम है असिस्टेंट ग्रुप बी लेवल 6 और टोटल वैकेंसीज हैं 80। आयु सीमा अधिकतम 30 साल, 3 दिसंबर 2020 को। आपकी सैलरी कितनी यहाँ पे और आवेदन शुल्क, शुल्क भी यहाँ पे लिखा गया है पंद्रह सौ रुपये और बारह सौ रुपये और निःशुल्क। तो ये कैटेगरी के हिसाब से डिफ़र करेगा, ठीक है। और शैक्षणिक योग्यताएं किसी भी विषय में 3 वर्षीय स्नातक डिग्री यानी कि ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए और उसके साथ कंप्यूटर नॉलेज, एमएस ऑफिस वगैरह वो अन्य पात्रताएं हैं, ठीक है, मतलब ग्रेजुएशन होनी चाहिए। वेतन पैंतीस हज़ार से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक इसकी सैलरी है। आवेदन की तिथि 3 दिसंबर 2020 तक ऑनलाइन ही आपको दोस्तों अप्लाई करना है। वेबसाइट रहेगी W W W dot I C M R dot nic dot in, ठीक है। पूरा नोटिफिकेशन आपको जो है इनकी वेबसाइट के ऊपर से देख लेना है। क्या वेबसाइट है? W W W dot I C M R dot N I C dot in, ठीक है, यानी कि निक डॉट इन। ओके, पूरा नोटिफिकेशन आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, फिर से बता रहा हूँ कि HPSSC में निकली है वैकेंसी, यानी कि हिमाचल प्रदेश staff selection commission Hamirpur. तो बहुत सारी वैकेंसीज हैं, ठीक है। Artist, laboratory technician, data entry operator, electrician, technician, stenotypist आदि बहुत सारी वैकेंसीज हैं। और डिटेल में आप नोटिफिकेशन देख सकते हो, आई कार्ड में ऊपर लिंक मैं आपको दे दूँगा। पदों की संख्या है 290 और अठारह से पैंतालीस की एज रखी हुई है। W W W dot H P triple S B dot H P dot G O V dot in से आप अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट 20 दिसंबर 2020 यहाँ पे रखी गई है दोस्तों। चलिए, और हाँ, इसका आपको वीडियो, स्पेशल वीडियो मैंने बनाई है, वो भी चेक कर लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट, एसओएस दसवीं की अंक सुधार परीक्षा का परिणाम घोषित। तो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की राज्य मुक्त विद्यालय के अंतर्गत दसवीं कक्षा की सितंबर में ली गई अंक सुधार की परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया है। इस परीक्षा में 1836 परीक्षार्थी बैठे थे, जिनमें से तेरह सौ इकहत्तर का परिणाम इम्प्रूव हुआ है। 235 परीक्षार्थियों का परिणाम पीआरएस रहा है। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है और यहाँ पे पुनर्मूल्यांकन भर सकते हैं, पुनर्मूल्यांकन भी भर सकते हैं, फीस यहाँ पे बताई गई है, ये आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। कैबिनेट बैठक में अगले छः माह का प्लान बताएगा शिक्षा विभाग। दोस्तों आज है 22, कल है 23, तो 23 को जो है यहाँ पे कैबिनेट मीटिंग होगी, उसमें बहुत सारे फैसले आने वाले हैं, ठीक है। तो राज्य मंत्रिमंडल की 23 नवंबर को प्रस्तावित बैठक में शिक्षा विभाग के अधिकारी आगामी अगले छः महीने की योजना ये लेकर प्रस्तुति देंगे। शनिवार को दिन भर शिक्षा सचिव के कार्यालय में प्रेजेंटेशन तैयार करने के लिए अधिकारियों के साथ चर्चा की गई है और ये कुछ यहाँ पे कल होगा, ठीक है। कल है दोस्तों कैबिनेट मीटिंग, कैबिनेट बैठक, ठीक है, और शिक्षा विभाग के कुछ होंगे वहाँ पे भी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों देख लेते हैं।
तो दोस्तों खाली सीटों को भरने के लिए स्पोर्ट काउंसलिंग कराएगा तकनीकी विश्वविद्यालय। यहाँ पे बात हो रही है हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी की। तो 27 व 28 को काउंसलिंग, 25 को वेबसाइट पर अपडेट होगा खाली सीटों का ब्यौरा। यानी कि जो सीटें खाली यहाँ पे बच जाएंगी उनकी काउंसलिंग 27 और 28 को होगी, और जो खाली सीटें बचेंगी उसकी जानकारी आपको 25 नवंबर को वेबसाइट के ऊपर अपलोड कर दी जाएगी। ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश तकनीकी विश्वविद्यालय हमीरपुर बीटेक बी फार्मेसी सहित सभी स्नातक व स्नातकोत्तर कोर्सों की खाली सीटों को भरने के लिए सपोर्ट काउंसलिंग करवाएगा। ठीक है, तकनीकी विश्वविद्यालय के अधिष्ठाता शैक्षणिक प्रोफेसर कुलभूषण चंदेल ने कहा कि सीटों के खाली रहने के लिए सपोर्ट काउंसलिंग दो चरणों में होगी, 27 और 28 को। कहाँ पे होगी? तकनीकी विश्वविद्यालय जो है वहाँ पे ही होगी। ठीक है, और वहाँ पे क्या है, राजकीय व निजी शिक्षण संस्थानों में 11 बजे से शुरू होगी। खाली सीटों का ब्यौरा 25 नवंबर को तकनीकी विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आपको मिल जाएगा। ठीक है, उन्होंने कहा कि जो अभ्यर्थी पहले ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए किसी भी दौर में भाग ले चुके थे और चयनित या चयनित नहीं थे या किसी भी कारण से शामिल नहीं हुए थे, उन सभी अभ्यर्थियों को संबंधित संस्थानों में उपरोक्त निर्धारित तिथि और समय के अनुसार अपने सभी मूल प्रमाण पत्रों, दस्तावेजों, उनकी प्रतिलिपियों के साथ उपस्थित होना पड़ेगा। सभी डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं। ठीक है, अभी 25 तक का वेट करो, 25 को पता चल, चल जाएगा कौन सी सीटें वहाँ पे खाली हैं, कौन सी नहीं है। ठीक है, और यहाँ पे आगे कुछ दिया गया है, अगर इसके अलावा जिन अभ्यर्थियों ने पहले काउंसलिंग के लिए आवेदन नहीं किया था और आवेदन फीस नहीं भरी थी, उनकी फ़ीस भी जमा करवानी होगी। उन्हें जिन्होंने मतलब फ़ीस नहीं दी थी उनको फ़ीस भी जमा करवानी पड़ेगी। ठीक है, और आवेदन नहीं किया था उनको भी फ़ीस जमा करवानी होगी। अगर किसी अभ्यर्थी को सीट प्राप्त होती है तो उन्हें विश्वविद्यालय शुल्क तीन हज़ार रुपये के साथ संबंधित शिक्षण संस्थान के सभी शुल्क उसी समय देखकर सीट पक्की करवानी होगी। मतलब एट ए टाइम ही आपको तीन हज़ार रुपये, अगर आपको सीट मिलती है तो एट ए टाइम आपको तीन हज़ार रुपये वहाँ पे देने हैं, उससे बाद उसके बाद आपकी सीट वहाँ पे पक्की हो जाएगी। ठीक है, सभी शुल्क जो है उसी समय देकर सीट पक्की करवानी होगी। इस स्पॉट राउंड काउंसलिंग में सभी सीटों का आवंटन शैक्षणिक योग्यता में अंकों की वरीयता के आधार पर ही होगा। ठीक है दोस्तों, तो 25 तक का वेट कीजिए, उसके बाद आपको कुछ ना कुछ पता यहाँ पे चल जाएगा कि कितनी सीटें यहाँ पे बची हुई हैं। ठीक है, उस हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, और कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में जो है सतासठ विद्यार्थियों ने पास की प्रतियोगी परीक्षाएं। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट भी देख लेते हैं। ये रही एम एल एल एम और एम फिल का एंट्रेंस टेस्ट जल्द करवाएं। तो यहाँ पे विश्वविद्यालय को इसी की बैठक के सदस्यों से एस एफ आई कार्यकर्ताओं ने मुलाकात का कर मांग मांग पत्र यहाँ पे सौंपा है और उसमें कहा गया है कि L L M, M Phil और एम एड के एंट्रेंस टेस्ट करवाने, शिक्षा पर अठारह प्रतिशत जी एस टी खत्म करने और शोधार्थियों को छात्रावासों में अंदर रहने की अनुमति देने की मांगों को मुख्य रूप से यहाँ पे उठाया गया है। इसके अलावा कोरोना के कारण जो अभ्यर्थी परीक्षा नहीं दे पाए हैं, दो छात्र परीक्षा नहीं दे पाए हैं, उनकी परीक्षा जल्द करवाने की भी यहाँ पर मांग जो है दोस्तों की गई है। तो ये कुछ यहाँ पे दोस्तों मांग जो है की गई है। इसके अलावा जिनका रिजल्ट अभी तक घोषित नहीं किया है उनका भी यहाँ पे जो है इन्होंने मांग किया कि जल्द से जल्द उनका रिजल्ट घोषित किया जाए। लेकिन B B A, B C A और बी ओ के अभी तक परीक्षा परिणाम घोषित नहीं हुए हैं, तो उन्होंने यहाँ पे कहा है कि इनके परिणाम भी जल्द घोषित करें और इन विभागों के अंदर पहले यूजी की कक्षाओं के परीक्षा परिणाम को घोषित किया जाए, फिर मेरिट लिस्ट जारी करें। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों देख लेते हैं। ये रही यूजी के नब्बे हज़ार विद्यार्थियों को प्रमोट करने की मंजूरी। दोस्तों मैं ये आपको कल बता चुका हूँ, पूरा अभी बता चुका हूँ, बट फिर से बता देता हूँ। कल दोस्तों Hpu की मीटिंग थी, ई सी, H P U E C की मीटिंग थी, वहाँ पे इन्होंने ये फैसला लिया है कि जो भी स्टूडेंट्स फर्स्ट और सेकंड में हुए, हुए तो जो आपकी दूसरी मीटिंग हुई थी ना, आ, क्या नाम था उस मीटिंग का, आ, हाँ कैबिनेट की जो मीटिंग हुई थी ना दोस्तों, उसमें ही पहले ही निर्णय ले लिया गया था कि प्रमोट करेंगे, बट ये नहीं पता था कि किस किस बच्चे को प्रमोट करेंगे या किन बच्चों को प्रमोट करेंगे, ठीक है। फैसला तो पहले ही आ चुका था कि प्रमोट करेंगे, बट ये नहीं था पता कि कौन कौन से बच्चों को प्रमोट करेंगे। तो यहाँ पे कन्फ्यूजन क्रिएट हो गया कि वो आई शेड्यूल में पढ़ते हैं क्या, वो भी प्रमोट होंगे, ठीक है, और जो कंपार्टमेंट हैं वो भी प्रमोट होंगे क्या, और दूसरा था लेट कैपेसिटी वाले स्टूडेंट हैं वो भी प्रमोट होंगे, रेगुलर वाले तक प्रमोट होने ही थे, बट इसके अलावा ये आई शेड्यूल और कंपार्टमेंट वाले और लेट कैपेसिटी वाले भी क्या प्रमोट होंगे, ठीक है। तो जी हाँ दोस्तों, और हाँ ये मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ ईयरली सिस्टम वालों के लिए, ठीक है, कोई भी सेमेस्टर सिस्टम वालों के लिए यहाँ पे बात दोस्तों नहीं की गई है, ये बात की गई है ईयरली सिस्टम वालों के लिए, ठीक है, जिनका फर्स्ट फर्स्ट से सेकंड हुए हैं या सेकंड से थर्ड हुए हैं, ठीक है, फाइनल में हुए हैं, उनकी यहाँ पे बात हो रही है। तो ये ईयरली सिस्टम वालों के लिए है दोस्तों, ठीक है। कंपार्टमेंट वाले, आई शेड्यूल वाले, लेट कॉलेज कैपेसिटी, रेगुलर वाले सभी नेक्स्ट ईयर में प्रमोट हो चुके हैं। और किस तरह से प्रमोट होंगे वो मैं आपको कल बता ही चुका हूँ दोस्तों, ठीक है, वो मैं आपको कल बता ही चुका हूँ कि परफॉर्मेंस और असेसमेंट के आधार पर आप सभी प्रमोट होंगे, ठीक है। और जो कंपार्टमेंट वाले वो भी प्रमोट किए जाएंगे, बट यहाँ पे एक उन्होंने बात छोड़ दी है छोटी सी कि जो कंपार्टमेंट वाले हैं क्या उनको परीक्षा देनी पड़ेगी। तो मेरे हिसाब से दोस्तों आपको वो एग्ज़ाम तो देना पड़ेगा, बट नेक्स्ट ईयर में आप पढ़ सकते हो अभी, ठीक है। जैसे आप फर्स्ट में आपकी एक सप्ली है तो आपको, आप भी सेकंड में ही हो, बट आपको वो सप्ली देनी पड़ेगी, ठीक है। कंपार्टमेंट वालों के यहाँ पे बात हो रही है, कंपार्टमेंट वाले कौन वाले, कौन से, ईयरली वाले, ठीक है, ईयरली में जिनकी कंपार्टमेंट है उनकी बात यहाँ पे हो रही है। सेमेस्टर सिस्टम वालों के लिए कुछ भी यहाँ पे ईसी की बैठक में नहीं किया गया है दोस्तों, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो परफॉर्मेंस और असेसमेंट के आधार पर जो है दोस्तों प्रमोट होंगे, ठीक है। ये आपको मैं कल बता चुका हूँ, ये आप देख ही सकते हो, यहाँ पे पढ़ भी सकते हो, ठीक है। नब्बे हज़ार छात्र छात्राओं को प्रमोट करने का फैसला जो है यहाँ पे लिया गया है।
ओके, तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है और मतलब बिल्कुल आपको कंफर्म जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा ना कि कंपार्टमेंट वालों, तो मुझे तो वो तो उन्होंने पहले ही कहा है कि मतलब एग्ज़ाम होगा तो मेरे हिसाब से वो एग्ज़ाम होगा आपका कंपार्टमेंट वाला, ठीक है। मतलब आप नेक्स्ट में तो एडमिशन मिल जाएगी आपको सेकंड में, बट जो एक आपकी सप्ली होगी तो वो आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा, ठीक है। ये थी दोस्तों आज के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.